सबको मेरा वॉइस आ रहा है? ओके, देखो हम लोग फॉरवर्ड्स एंड फ्यूचर्स का प्राइसिंग में थे, ठीक है। तो सबसे पहले एक जो बेसिक डिफरेंस है फॉरवर्ड में और फ्यूचर्स में, ठीक है। तो फॉरवर्ड में क्या होता है? No mark to market. Mark to market का मतलब क्या होता है कि फॉरवर्ड का जो भी प्राइस में जो भी डीलिंग होगा तो वो प्राइस डेली चेंज नहीं होता है, ठीक है। बट फ्यूचर्स में क्या होता है, क्योंकि एक्सचेंज ट्रेडेड है तो यहां पर मार्क टू मार्केट डेली होता है। ये वाला जो होता है ये होता है आपका ओवर the counter, और ये वाला जो आपका होता है ये होता है एक्सचेंज ट्रेडेड। फॉरवर्ड में क्या होता है, फॉरवर्ड में क्या होता है, इसको हम लोग कस्टमाइज कर सकते हैं, और ये वाला जो होता है ये स्टैंडर्डाइज्ड होता है, ठीक है। फॉरवर्ड में क्या होगा, क्रेडिट रिस्क जो होगा वो थोड़ा ज्यादा होगा, यहां पर क्या होगा, क्रेडिट रिस्क ऑलमोस्ट निल, ठीक है। देख लो, अब इसके बाद में जो हम लोग को समझना है, हम लोग कल प्राइसिंग कर रहे थे, ये लो कॉपी हो गया, ठीक है। हम लोग कल जैसे प्राइसिंग कर रहे थे तो हमने F0 का प्राइस क्या निकाला, S0 e to the power delta T, ठीक है।
अब जैसे एक चीज मान लो एस जीरो अपना है 500, डेल्टा है 2% एंड जो टाइम पीरियड है वो है 0.25 ईयर्स, मतलब 3 महीना। तो अपना जो एफ जीरो निकलेगा वो कितना निकलेगा? 500 e to the power 0.02 into 0.25। Please calculate करो कितना आ रहा है। खुशी कल तुम कोई डाउट पूछ रही थी, प्लीज अभी पोस्ट करो ना, मैं पहले वो डाउट भी क्लियर कर देता हूँ। I am really sorry. 502.50626, तो ये बेसिकली मेरा फॉरवर्ड का प्राइस आ जाएगा, ठीक है। अब कल के क्लास में मैंने जो छोड़ा था लास्ट में बोल के कि कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल के बारे में थोड़ा कुछ बताया था। तो कॉस्ट ऑफ कैरी मॉडल में बेसिकली क्या होता है, अब जैसे शेयर में ना डिविडेंड का बात करो, ठीक है, डिविडेंड का बात करो तो अभी अगर मान लो ये अपना टाइमलाइन है, ये जीरो है, ठीक है, और ये है तुम्हारा मान लो एक साल, 0.5 पे एक इनकम आएगा 20 रुपए का, आज शेयर का दाम है 1000 रुपया, ठीक है। तो एक साल का अगर अपना फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्ट है तो शेयर का जो ओनरशिप है, ओनरशिप यहां पर ट्रांसफर होता है। तो इस दिन के बाद से जो भी सारा इनकम है वो मेरा होगा, बट ये वाला जो इनकम है ये तो मेरे को नहीं मिलेगा। बट 1000 रुपया में ये सारा फ्यूचर का कैश फ्लोज इंक्लूडेड है। ये जो 1000 रुपए का जो शेयर प्राइस है इसमें all future dividends are included. Basically अगर मैं एक साल का कॉन्ट्रैक्ट करता हूं तो वो भी इंक्लूडेड है जो मेरे को नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले तो मेरे को ये निकालना पड़ेगा present value of income lost. तो जो इनकम मेरा लॉस्ट हुआ है पहले मैं उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालूंगा। मान लेते हैं डेल्टा है 10% का, तो present value of income lost क्या होगा? 20 e to the power minus 0.5 into 0.1, है ना। मैंने क्या किया, मैं पुल बैक किया। कितना साल पुल बैक किया? आधा साल। किसको पुल बैक किया? वो डिविडेंड जो मेरे को नहीं मिलेगा due to entering into a forward contract. So इसको हम लोग बोलते हैं present value of income lost due to entering into a forward contract, ठीक है। तो ये कितना आता है, ये आपका आएगा twenty into e to the power minus point five into point one, तो ये अपना आएगा nineteen point zero two four five eight, ठीक है। अब एक बात सोचो, हजार रुपया से पहले तो मैं वो माइनस करूँगा जो मेरे को नहीं मिलेगा, मेरे को nineteen point zero two four five eight नहीं मिलेगा। फिर ये क्या है, present value of all incomes that I am expecting to receive in future. अब इसका क्या करूँगा मैं, इसको एक साल अक्यूमुलेट कर दूँगा, तो क्या आएगा ये thousand minus nineteen point zero two four five eight. तुम लोग कैलकुलेटर से कुछ भी नहीं लाए क्या? Nine eighty point nine seven जो भी आ रहा है इसको अब मैं अक्यूमुलेट करूँगा जीरो पॉइंट वन के हिसाब से एक साल। दस परसेंट का डेल्टा मैंने बोला है ना, यहाँ पर देखो दस परसेंट का डेल्टा बोला है, तो कितना आ रहा है into e to the power point one, one zero eight four point one four double five. तो बेसिकली ये मेरा क्या हो जाएगा, प्राइस ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। कॉपी करिए इसको। अपने को क्या करना है, सबसे पहले देखना है वो इनकम जो मेरे को नहीं मिलेगा, क्योंकि फॉरवर्ड में क्या हो रहा है, टाइम जीरो पे तो खाली कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है ना, मुँह जबानी कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है कि हम तुमसे ये वाला सामान इतना रेट पे खरीदेगा, एक साल बाद खरीदेगा, लेकिन एक साल के लिए ओनर कौन रहेगा, जो है जिसके पास सामान है। तो ये वाला बीस रुपए का डिविडेंड भी तो उसी को मिलेगा ना, तो मैं इसका पैसा क्यों दूँगा? अगर मैं करता हूँ simply one thousand e to the power zero point one, तो ये तो गलत हो जाएगा ना। गलत क्यों हो जाएगा? Because इस हजार में तो इस बीस का भी प्रेजेंट वैल्यू इंक्लूडेड है, और ये वो इनकम है जो मेरे को नहीं मिलेगा, तो पहले वो इनकम जो मेरे को नहीं मिलेगा उसको माइनस करेंगे। तो इसीलिए इसका फॉर्मूला बनता है S zero minus I E to the power delta T. I is present value of the income lost due to entering into a forward contract. माने क्योंकि मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा हूँ तो कौन-कौन सा इनकम है जो मेरे को लूज करना पड़ेगा, वही मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है। कॉपी करो इसको, नहीं ये, ये करा है, इसके पहले एक ये करवाया, लिख लो एक बार, कॉपी कर लो।
हाँ मैं आज ये वाला टॉपिक कवर करूँगा, ठीक है खुशी with no problem. No mark to market forward में क्यों रहा है? Because forward में जो एक बार जो रेट फिक्स हो जा रहा है फिर उसमें डेली वो उसका प्राइस फ्लक्चुएट नहीं कर रहा है। माने प्राइस तो फ्लक्चुएट कर रहा है बट मेरे को तो हेज करना है ना। फॉरवर्ड में कब यूज करूँगा? जब मेरा ऑलरेडी एक अंडरलाइंग एक्सपोजर है। जैसे कि वीट फार्मर, तो वीट फार्मर तो एक बार कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अब तो उसको तो सामान बेचना है ना, तो वो तो फिजिकल डिलीवरी में जाएगा, वो स्क्वायर ऑफ में बिलीव नहीं करता है, वो कोई स्पेकुलेट नहीं कर रहा है, उसका तो ऑलरेडी एक्सपोजर है, वो तो उसको हेज कर रहा है, ठीक है। कस्टमाइज क्योंकि मैं अपने हिसाब से कर सकता हूँ, ओवर the counter है बोल के क्रेडिट रिस्क थोड़ा ज्यादा रहता है। यहाँ पर क्या होता है, क्रेडिट रिस्क ऑलमोस्ट नील रहता है क्योंकि हम लोग एक्सचेंज में कर रहे हैं, मार्क टू मार्केट डेली होता है, मार्जिन का सिस्टम होता है एंड स्टैंडर्डाइज होता है, ठीक है। उसके बाद में एक छोटा सा सम कराया, अ, basic sum. F zero is the forward price, F zero is the price of forward contract, ठीक है। अब इसके बाद ध्यान दो, ये वाला कॉपी करो, इसको हम लोग बोल सकते हैं pricing of forward contract with fixed income. माने एक पर्टिकुलर टाइम पे एक पर्टिकुलर इनकम है इसमें।
ठीक है, कितना बजे था क्लास? ओ अच्छा, इसलिए पाँच तारीख तक ही रखा हूँ, छः और सात को नहीं रखा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा रास्ता अभी से जाम होने लग गया है। ठीक है, रुको नेक्स्ट से लिखना। ठीक है, अब एक केस लिखो, futures pricing with continuous dividends. ठीक है, अब एक चीज समझना, इसमें क्या हो रहा है। अब जैसे देखो यहां पर शेयर का दाम है हजार रुपया, मैं बोलता हूं दो परसेंट का मेरा डिविडेंड यील्ड है। What is this dividend yield? Dividend per share by market price per share, DPS by MPS. ठीक है, तो अब ये जो है ना, ये कंटिन्यूअस मान के चलते हैं हम लोग, माने डिविडेंड्स are received, note में लिखो, Dividends are received continuously and are continuously reinvested. Dividends are received continuously and are continuously reinvested in purchasing shares. Dividends are received continuously and are continuously reinvested in purchasing shares. माने शेयर्स परचेज करने में हम उसको यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे देखो ये रहा था, कॉपी कर लो पहले, ठीक है, ठीक है। अब देखो, अब जैसे मान लेते हैं ये टाइमलाइन है, ये जीरो है, यहाँ मेरे पास अगर एक शेयर है तो टाइम वन पे कितना शेयर होगा? अगर कंटिन्यूअस डिविडेंड का यील्ड है दो परसेंट का, तो यहाँ पर होगा e to the power E to the power zero point zero two number of shares. मैंने यहाँ पर बेसिकली मैं प्लॉट कर रहा हूँ नंबर ऑफ शेयर्स, क्योंकि क्या होगा जैसे ही डिविडेंड मिल रहा है मैं उससे शेयर्स खरीद रहा हूँ, तो growth in number of shares will be what, जो मेरा डिविडेंड यील्ड है। क्योंकि एक्चुअल में क्या हो रहा है, हर टाइम पे शेयर प्राइस मेरे को क्वेश्चन में दिया नहीं रहेगा, तो हम लोग ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि जो भी मेरे को डिविडेंड मिल रहा है दो परसेंट क्या है, दो परसेंट है ऑफ the market price. तो बेसिकली सिंस कंटिन्यूअस है तो मैं थोड़ा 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 करके शेयर्स खरीद रहा हूँ जैसे भी डिविडेंड्स आ रहा है, एंड उससे मेरा शेयर का जो नंबर ऑफ शेयर्स है वो ग्रोथ रेट क्या दिखाएगा, यहाँ पर हो जाएगा e to the power zero point zero two, यहाँ पर हो जाएगा e to the power zero point zero two into two, और अगर टेन है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा e to the power zero point zero two into ten. अब मान लेते हैं दस साल का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, तो ये सारा डिविडेंड्स मेरे को मिलेगा नहीं, मतलब मेरा नंबर ऑफ शेयर्स में कोई ग्रोथ नहीं होगा, because forwards and futures का क्या नियम है, नो इनकम is received, कोई इनकम मेरे को रिसीव नहीं होगा, क्योंकि अभी यहाँ पर ओनरशिप किसका है, पुराने ओनर का है। मैंने बस खाली कॉन्ट्रैक्ट किया है कि मैं आपसे ये सामान इतने साल बाद इतना मैं खरीदूँगा। अगर मैंने यूएस में एक्सपोर्ट किया है तो मेरे को डॉलर रिसीवेबल है एक साल बाद, तो ड-, हम बैंक से कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं आपको एक साल बाद इतना डॉलर बेचूँगा, रेट आज ही फिक्स कर लो।
बट बैंक को तो अभी तक वो डॉलर मिला नहीं है ना, चीज समझो, ठीक है। वैसे ही शेयर्स में कि हम आपसे एक साल बाद ये शेयर इतना में खरीदेगा, हम आपसे ये शेयर दस साल बाद इतना में खरीदेगा, लेकिन अभी तो हम खरीदा नहीं है ना, तो ओनरशिप तो उसका ही है, हम बोला है हम खरीदेगा, तो ये सारा जितना भी सारा डिविडेंड्स है वो उसको मिलेगा, मेरे को नहीं मिलेगा। तो जो चीज मेरे को नहीं मिलेगा उसका पैसा मैं क्यों दूँ? तो अल्टीमेटली क्या बोल रहा है, हमको यहाँ पर एक शेयर मिलेगा, तो आज हम कितना नंबर ऑफ शेयर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, e to the power minus zero point zero two into ten number of shares के लिए हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि जो चीज मेरे को मिलेगा नहीं उसका पैसा हम क्यों देंगे। यही मान लो अगर हम एक शेयर खरीदता तो यहाँ पर मेरे पास e to the power zero point zero two into ten number of shares होता, बट यही मैं फॉरवर्ड में एंटर कर रहा हूँ तो मेरा दिक्कत क्या हो रहा है, मेरे को टाइम टेन पे एक शेयर मिलेगा, तो आज मैं कितने शेयर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट करूँगा, e to the power minus zero point zero two into ten number of shares. Clear है? तो इस केस में अपना जो फॉर्मूला बनता है एफ जीरो ऑब्लिक के जीरो भी बहुत बार लोग यूज करता है, this is S zero e to the power delta T, ये मेरा ग्रोथ रेट है, ये तो नॉर्मल हो गया, e to the power minus D T, where D is what, dividend yield. Clear है? अब इसी क्वेश्चन में अगर मान लेते हैं मेरा डेल्टा है आठ परसेंट का, तो मेरा फॉरवर्ड का प्राइसिंग क्या होगा, और शेयर प्राइस मान लेते हैं हजार रुपए का शेयर प्राइस है, ठीक है, तो मेरा क्या हो जाएगा, one thousand e to the power zero point zero eight minus zero point zero two into ten. Clear है? कॉपी कर लो इसको, ठीक है। तीन तरीके का मेथड्स मैंने दिखाया, एक फिक्स्ड इनकम, एक ये और एक नॉर्मल, ठीक है। अब हम लोग सीखेंगे वैल्यू कैसे निकालते हैं, ठीक है। यहाँ तक पहले कॉपी कर लो। तुम लोग के यहाँ पर कौन कौन सा पंडाल अच्छा बन रहा है? तुम तो दुर्गा पूजा जाती नहीं होगी ना मॉल्स में।
ठीक है, अब नेक्स्ट लिखना value of a forward contract, bracket में लिख दो स्क्वायरिंग ऑफ। देखो ये समझना, ये जीरो है और ये पांच है, मैंने पांच साल का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया है, ठीक है। एक्चुअल में होता क्या है ना, जिस जो मान लो एफ प्लस कर रहा है, मतलब जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय कर रहा है और एक कर रहा है एफ माइनस, ठीक है। सौ रुपया का शेयर है, पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट है, प्लेन वनीला, पांच परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, तो one point zero five to the power five क्या होता है पहले जल्दी बताओ, फॉरवर्ड का प्राइस बताओ। पांच परसेंट का आई है, डेल्टा नहीं, हमेशा हमेशा डेल्टा थोड़ी देगा, आई भी तो दे सकता है ना, कितना आ रहा है one twenty seven point six three, ठीक है। रेट फिक्स हो गया, आज रेट फिक्स हो गया कि भैया ये वाला कंपनी का शेयर हम तुमसे पांच साल बाद खरीदेगा कितना में, one twenty seven point six three में, ठीक है। हम खरीदेगा मतलब हम बुलिश है, हमको क्या लगता है कि इस कंपनी का शेयर का दाम बढ़ेगा। अगर हमको लगता है कि कंपनी का प्रोस्पेक्ट अच्छा नहीं है और शेयर प्राइस गिरेगा तो पांच साल बाद हम तो मार्केट से ही ले लेगा ना। आज के हिसाब से देखा जा रहा है, आज का जो स्पॉट है उसमें पांच साल का ब्याज को जोड़ रहे हैं तो इतना प्राइस आ रहा है। तुम चीज समझो, इसमें और कोई मार्केट का कोई फैक्टर इंक्लूडेड नहीं है। फॉरवर्ड का जो प्राइसिंग है वो बहुत सिंपल है, खाली इसमें इंटरेस्ट कॉस्ट आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा है। कोई डिविडेंड्स या फिर कोई फिक्स्ड इनकम होता तो वो माइनस हो जाता। ये कल हम लोग सीखे ना। अब एक चीज देखो, ये जो प्राइस है मान लेते हैं 127 पे कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। अब यहां पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ 127 के लिए, ठीक है। अब धीरे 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 ये ऊपर गया, फिर यहां पर नीचे आने लग गया, ये यहां पर आ गया, ठीक है। यहां पर अभी दाम चला 90 पॉइंट समथिंग। जो चीज का कॉन्ट्रैक्ट मैंने किया 127 पे, उसी चीज का दाम कितना चल रहा है 90। बट ये जो दाम है, ये, ये जो ग्राफ जो मैं यहां पर बनाऊंगा ना, ये फॉरवर्ड का है, इसी के पैरेलल एक ग्राफ चलेगा जो शेयर प्राइस का होगा। चीज समझो, चीज समझो, कल हमने जो देखा था, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है, मैंने जिस चीज का कॉन्ट्रैक्ट किया 127, तो उसका अंडरलाइन क्या है, इसका अंडरलाइन है सौ रुपए का शेयर। तो ऑब्वियस सा बात है ना, शेयर का दाम जब ऊपर जाएगा तो इसका भी दाम ऊपर जाएगा, शेयर का दाम जब नीचे जाएगा तो इसका भी दाम नीचे जाएगा। तो शेयर का दाम ऑब्वियस सा बात है नीचे गया होगा, तभी तो यहां पर फॉरवर्ड नब्बे पे चल रहा है ना। तो मेरे को लग रहा है डर कि कहीं और गिर ना जाए। एक्चुअल में होता क्या है, फॉरवर्ड का बेसिक साइकोलॉजी क्या है, बेसिक क्यों बनाया गया फॉरवर्ड, कि हम तुमसे ये शेयर पांच साल बाद खरीदेगा, मतलब मेरे पास पैसा है खरीदने का, मेरे पास पैसा है खरीदने का, हम तुमसे ये चीज पांच साल बाद खरीदेगा, फॉरवर्ड, ठीक है ना। आज एक बात सोचो, अपने जो वीट फार्मर और जो, अ, बेकर का जो बात किए थे, तो फार्मर क्या बोला? फार्मर बोला हम तुमको इतना सामान छह महीना बाद बेचेगा, क्योंकि उसके पास तो छह महीना बाद में आएगा ना वो सामान, तभी तो वो बेचेगा ना। एक्चुअल में क्या होता है, जिसको खरीदना है उसके पास में पैसा नहीं है, ठीक है, और जिसको बेचना है उसके पास में शेयर नहीं है। ये बस एक स्पेकुलेशन के लिए बनाया गया और कुछ नहीं। इसमें 50% ऑफ the cases में स्पेकुलेशन होता है, कुछ कुछ लोग एक्चुअल में हेजिंग करते हैं। अब जैसे मान लो किसी का शादी है, उसको लग रहा है गोल्ड का दाम कहीं बढ़ ना जाए, तो वो क्या करेगा, गोल्ड का, अ, मार्केट में आता है, गोल्ड मिनी आता है, गोल्ड नॉर्मल गोल्ड आता है, तो जितना तुम्हारा हैसियत है, तुम क्या किया, तुम फ्यूचर्स बाय कर लिया। जब अभी तो अभी साठ हजार से सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया है, तो जब साठ हजार था तो तुम क्या करता, फ्यूचर्स बाय करता, क्योंकि तुमको क्या लग रहा है गोल्ड का दाम बढ़ जाएगा तो मेरा तो जो गहना वहना देना है सबका दाम बढ़ जाएगा। हालांकि हम लिया था साठ में, मेरे को तो फायदा ही हुआ, बता रहा है, लेकिन साइकोलॉजी बता रहा है कि फ्यूचर्स का क्या काम है। तुम लोग सोच के देखो ना, गहना तुमको बनाना है दो साल बाद, बट तुमको रेट में डर लग रहा है तो तुम फ्यूचर्स में एंटर करेगा ना भाई। तुम लंबा गोल्ड फ्यूचर्स में एंटर करेगा, तीन तीन महीना में रोल करेगा। रोल करने का मतलब क्या है, तुम एंटर किया साठ हजार में, तुम साठ हजार में एंटर किया, तीन महीना जो भी रेट था, फिर तुम दोबारा रोल किया, तो ultimately you locked your price at sixty thousand. अब तीन में, अब दो साल बाद तुम इसको रोल कर रहे हो तो एक तो तुम्हारा इंटरेस्ट कॉस्ट लग रहा है। अरे समझो मेरा बात को, वापस से समझो, क्योंकि इंटरेस्ट कॉस्ट क्यों लग रहा है, क्योंकि साठ हजार का गोल्ड है एक भरी, ठीक है, तुम सौ ग्राम सोना का कॉन्ट्रैक्ट किया तो छह लाख हुआ, तो छह लाख का ब्याज का खर्चा है ना भाई। यही अगर तुम आज के दिन पे आर आर अग्रवाल ज्वेलर्स में जाता, तुम उसको बोलता हमको, हमको गहना बनाना है, हमको एक सेट बनाना है छह लाख रुपए का, ठीक है, तो तुमको तो पैसा देना पड़ता ना उसको, लेकिन इसमें एंटर करा तो पैसा तो नहीं लग रहा है। ये पैसा कब लगेगा, दो साल बाद, तो दो साल का ब्याज का खर्चा है ना। तो जब तुम रोल करता है तो तुम्हारा उसमें क्या लगता है, खाली इंटरेस्ट कॉस्ट लगता है। But you locked your rate at sixty thousand, try to understand, you locked your rate at sixty thousand, कुछ भी हो, कुछ भी हो, you locked your rate at sixty thousand, ठीक है। अब दो साल बाद दाम चाहे पिचहत्तर हजार हो, लेकिन तुम्हारे को कॉस्टिंग कितना आएगा, साठ हजार, और ब्याज का जो आएगा वो तो अलग। यहां पर ये जो गैपिंग जो आ रहा है ये सौ में, और ये जो इसमें गैपिंग जो आ रहा है क्या चीज का सत्ताईस रुपया, ये पांच साल का ब्याज का खर्चा है। यही अगर तुम आज स्पॉट शेयर बाय करता तो सौ रुपए देना पड़ता, तो पांच साल बाद तुमको पैसा लगना पड़ेगा, तो ब्याज का खर्चा तो जुड़ेगा ना उसमें, क्योंकि सामने वाला तो तुम्हारे लिए शेयर लेके बैठा है, वो अगर आज बेचेगा तो कितना मिलेगा, सौ, अक्यूमुलेट करेगा पांच साल तो कितना हो जाएगा, एक सौ सत्ताईस। तो आज अगर बेच रहे तो सौ, लेकिन पांच साल बाद तुमको बेचेगा तो एक सौ सत्ताईस चाहिए ना भाई उसको।
ये समझो, अब जैसे सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया, ठीक है, तो पंद्रह हजार रुपया हुआ, तुम कितना का किया था, दस लॉट मान लेते तुम दस सौ ग्राम बोला मैं, तो एक, एक भरी मतलब दस ग्राम होता है, तो तुमको यहां पर डेढ़ लाख का फायदा हुआ, तुमको डेढ़ लाख का फायदा हो गया। अब तुम क्या करेगा, जब आर आर अग्रवाल ज्वेलर्स में जाएगा तुम बोलेगा भाई मेरे को सेट दिखाइए, तो वो तो छह लाख का दिखाएगा नहीं, वो कितने का दिखाएगा, साढ़े सात लाख का दिखाएगा। तुमको यहाँ डेढ़ लाख का प्रॉफिट हुआ और जो ब्याज का खर्चा हुआ वो अलग, क्योंकि जो पैसा तुमको दो साल पहले ही देना था वो तुम अभी दे रहा है, तो दो साल ब्याज का खर्चा तो सेव किया हो तो लगेगा ना। माने बेसिकली यहां पर डेढ़ लाख का तुमको एग्जैक्ट प्रॉफिट नहीं होगा, डेढ़ लाख माइनस ब्याज का कॉस्ट, माइनस ब्याज का कॉस्ट। इसीलिए बोला जाता है, ये मेरे को समझने में पांच साल लग गया था, at maturity F is equal to S, ये समझना पड़ेगा हम लोग को। At maturity F is equal to S, धीरे धीरे करके क्या होगा, मान लेते हैं ये शेयर एकदम इलिक्विड है, मतलब इसमें कोई ट्रेडिंग वेडिंग नहीं करता, इसका दाम मोटा मोटी ऐसे ही रहता है, ऐसे ही रहता है, ठीक है, ऐसे ही रहता है। तो at maturity, at maturity forward का जो दाम है और स्पॉट का जो दाम है वो मोटा मोटी सेम हो जाएगा। तुम एक चीज समझने का ट्राई करो, ये बाद में समझाएगा। अब एक चीज और देखो, ठीक है, एक सौ सत्ताईस आज है फॉरवर्ड और सौ रुपया चल रहा है स्पॉट का दाम। स्पॉट अगर ज्यादा हिलेगा नहीं तो पांच साल बाद कितना रहेगा, सौ ही रहेगा। बट फॉरवर्ड क्या होगा, धीरे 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 करके यहां पर पहुंचेगा। क्यों बोलो तो ये नीचे क्यों आ रहा है, स्पॉट ज्यादा हिला नहीं, स्पॉट ज्यादा हिला नहीं तो सौ के आसपास, फॉरवर्ड नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि यहां पर जो है, यहां पर ब्याज पांच साल का, यहां पर ब्याज चार साल का, यहां पर ब्याज तीन साल का, यहां पर दो साल का, यहां पर एक साल का। कल हम लोग देखे थे ना, एसबीआई स्पॉट चल रहा था आठ सौ दो, एक महीने का दाम था आठ सौ नौ, दो महीने का दाम था आठ सौ चौदह, तीन महीने का दाम था आठ सौ उन्नीस। अब अगर मान लो एसबीआई नहीं हिलता है, एसबीआई नहीं हिलता है तो ये आठ सौ उन्नीस आठ सौ चौदह पे जाएगा, ये आठ सौ चौदह आठ सौ नौ पे जाएगा। अल्टीमेटली तुम इसी को करके देखो ना, तुम देखो एक बेसिक चीज देखो, कैलकुलेटर हाथ में ले लो, यहां पर सौ रुपया है तो एक साल बाद कितना होगा, पांच परसेंट के हिसाब से एक सौ पांच, दो साल बाद कितना होगा फटाफट बताओ, दो साल बाद कितना होगा, एक सौ दस पॉइंट टू फाइव होगा। तीन साल बाद कितना होगा, हाँ one one five point seven six. चार साल बाद कितना होगा, वन ट्वेंटी वन पॉइंट समथिंग, और पांच साल बाद कितना होगा, एक सौ सत्ताईस। अब उल्टा सोचो, एक सौ सत्ताईस का दाम आज है फॉरवर्ड का, एक साल बाद अब ड्यूरेशन कितना बच गया, चार साल ना, चार साल बचा। स्पॉट मैं बोल रहा हूं ज्यादा हिल नहीं रहा है, तो एक साल बाद स्पॉट का दाम सौ है, तो तुम चार साल अक्यूमुलेट करेगा ना तो तुम्हारा दाम इतना पे आके रुकेगा। फिर स्पॉट एक साल और नहीं हिला तो तीन साल अक्यूमुलेट करेगा तो दाम इतना पे आके रुकेगा। फिर एक साल स्पॉट और नहीं हिला तो दाम इतना पे आके रुकेगा, फिर एक साल स्पॉट और नहीं हिला तो दाम इतना पे आके रुकेगा।
और फिर अब जब एक साल और स्पॉट नहीं हिलेगा तो दाम कितना पे आकर रुकेगा? इसीलिए ये वाला ग्राफ बहुत जरूरी है, समझना बहुत जरूरी है। क्यों एग्जाम में, एग्जाम में छोड़ो, तुमसे इंटरव्यू में पूछ देगा why at maturity F is equal to S. तुमसे पूछेगा कि आज आप देख रहे हैं फॉरवर्ड में जो गैप है और इसका गैप जो है, ये गैप क्या चीज का गैप है? इंटरेस्ट कॉस्ट का गैप है भाई। आज का दाम 100 है, 5 साल आगे का दाम कितना है? 127। वो सब छोड़ दो, एक बात बता रहा हूं, एक और एक चीज देख लो, ठीक है, एक करो तो फिर तुम लोगों को समझ में आ जाएगा। देखो मान लेते हैं आज तुम्हारा एस जीरो चल रहा है 800, एस वन चल रहा है 900, एक साल बाद दाम 900 हो गया, ठीक है। तो डेल्टा मान लेते हैं तुम्हारा 5% का, ठीक है, और टाइम मान लेते हैं तुम्हारा 5 साल हो गया, ठीक है। तो तुम सबसे पहले के जीरो निकालो, तो के जीरो तुम्हारा क्या निकलेगा, 800 e to the power five into zero point zero five, ठीक है। फिर तुम यहां पर निकालेगा के वन, ये निकलेगा 900 e to the power four into zero point zero five. तुम ये फैक्टर नहीं समझ पा रहे बेसिक सा, यही तो समझा रहा हूं इतना देरी से। ये देखो और ये देखो, ठीक है। अब अंडरलाइन चेंज हो गया एक साल बाद, अंडरलाइन चेंज हो गया तो तुम जो खरीदा उसका दाम भी तो चेंज हो गया ना। दाम जो चेंज हुआ वो दो वजह से चेंज हुआ, एक तो स्पॉट चेंज हुआ बोल के 800 से 900 हुआ, एक ये चेंज हुआ, और दूसरा 5 साल का जो ब्याज का फैक्टर इंक्लूडेड था अब 4 साल का ब्याज का फैक्टर होगा ना, क्योंकि अब तो ड्यूरेशन एक साल कम हो गया है, ठीक है। निकालो दोनों कितना कितना आ रहा है, 1027.22 और 1 वाला कितना आ रहा है, 1099.26। अब मेरा बात ध्यान सुनो, अब तुम लोग को यहां पर लिखे ना, तुम लोग को दोबारा कंफ्यूजन होगा। ये के जीरो है और ये के वन है, ठीक है, लेकिन ये दोनों ही रेट कहाँ का है, टाइम 5 का है। तुम समझो, तुम जो चीज खरीदा था उस चीज का दाम कितना हो गया, इतना हो गया। तुम जो चीज खरीदा था 1027 पे, उस चीज का दाम कितना हो गया, 1099। बट तुमको ये मटेरियलाइज कब होगा, टाइम 5 पे होगा, आज नहीं होगा। तुम ये चीज को मटेरियलाइज कब करेगा, टाइम 5 पे करेगा। तुम जो चीज का कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई हम ये चीज आपके संग 5 साल बाद खरीदेंगे 1027 में, उसी चीज का आज दाम कितना हो गया, 1099। बट ये जो डिफरेंस है ये तुमको मटेरियलाइज कब होगा, टाइम 5 पे। तो इसको पुल बैक करेंगे तब मेरा वैल्यू आएगा, इसको 4 साल पुल बैक करना पड़ेगा। इसलिए बोलते हैं K R minus K zero e to the power minus, अब जैसे मान लेते हैं तुम्हारा डेल्टा, अ, टोटल टाइम पीरियड है कैपिटल टी माइनस, अ, जैसे समझो ना ये 0 हो गया, ये आर हो गया और ये टी हो गया, तो ये वाला टाइम पीरियड है तो टी माइनस are.
क्योंकि ये रेट जो है ये भी टाइम फाइव का है, ये भी टाइम फाइव का है, तो दोनों को सिंपली माइनस नहीं कर सकते हैं। फॉरवर्ड के हिसाब से समझो, तुम लोग अगर फ्यूचर्स के हिसाब से सोचेगा तो फ्यूचर्स में क्या होता है, फ्यूचर्स में तुम देखेगा कि भाई आ, आज चल रहा है आठ सौ नौ, थोड़ा बहुत कुछ चेंज हुआ आठ सौ तेईस आया, तो हम काट कूट के हिसाब में मेरा प्रॉफिट आ रहा है। बट ये तो मार्क टू मार्केट हो रहा है ना, बट फॉरवर्ड तो मार्क टू मार्केट नहीं हो रहा है, ये तो मार्क टू मार्केट हो रहा है, वो मार्क टू मार्केट नहीं होता है, ठीक है। तो फॉर्मूला बुकिश के हिसाब से ऐसा बनाया है K R minus K zero e to the power minus delta T minus R, क्योंकि तुमको नॉर्मल बुकिश सेंस में क्या सोचना पड़ेगा कि इन दोनों का डिफरेंस का जो है वो मेरे को कहां मटेरियलाइज होगा, यहां पर। तो आज अगर स्क्वायर ऑफ करेंगे तो कितने का प्रॉफिट आ रहा है, this minus this, और इसको फिर चार साल पुल बैक भी करना पड़ेगा, क्योंकि ये आज एक चीज सोचो, मैं बोला पांच साल बाद हम तुमसे ये सामान खरीदेगा इतना में, और आज उसी कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू कितना हो गया वन जीरो नाइन नाइन, बट ये दोनों ही चीज मटेरियलाइज कब होगा, ये दोनों रेट कहां का, पांच साल बाद का है, ये पांच साल बाद का है, ये चार साल बाद का है, तो इन दोनों का डिफरेंस मटेरियलाइज कब होगा मेरे को। अब जैसे मान लेते हैं यहां के बाद एकदम हिलता नहीं है, यहां के बाद एकदम हिलता नहीं है, तो ये डिफरेंस मेरा हो गया ना, ये वाला जो डिफरेंस है ये तो मेरा हो गया, क्योंकि जो चीज हम तुमको बोले थे कि हम इतना में खरीदेंगे, लेकिन आज उसका दाम कितना हो गया वन जीरो नाइन नाइन, ठीक है। तो इसीलिए इसको फिर पुल बैक भी करना पड़ेगा। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, one zero nine nine point something minus one zero two seven point something e to the power minus zero point zero five into four. Calculate करिए कितना आ रहा है, हाँ nine point one zero nine nine minus one zero two, hmm eighty seven point nine कितना आ रहा है देख लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म हाँ प्रॉफिट है ना, because I was long and मेरे फेवर में गया, मार्केट बढ़ा है बोल के।
बेसिकली हम बैंक को क्या बोलेंगे, चीज समझो, हम बैंक को बोलेंगे कि भैया देखिए हम आपसे कॉन्ट्रैक्ट किए थे 1027 में, ठीक है, आज उसी चीज का दाम कितना हो गया 1099 ना कितना हो गया है, आज उसी चीज का दाम हो गया 1099। मेरे को अब और नींद नहीं आ रहा है, ठीक है, हम लोग आज इस कॉन्ट्रैक्ट को स्क्वायर ऑफ करते हैं, ठीक है। अब एक चीज समझो, अब जो ये बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है, ये बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है। एक्चुअल में क्या हो रहा है आप एक चीज समझो, एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू के लिए आप क्या कर रहे हो ना, आप फॉर एग्जांपल आपका कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है अगर 10 लाख का, ठीक है, आप इसके लिए 15% ही मार्जिन दे रहे हो, माने आपका पैसा फंसा हुआ है 1.5 लाख रुपए, तो आपका ब्याज का 1.5 लाख रुपए का ही पैसा लग रहा है। बट बुकिश सेंस में अगर हम लोग जाएँगे, बुकिश सेंस में अगर हम लोग जाएँगे तो बुकिश सेंस का क्या मतलब है कि 1027 जो है, 1027 जो है, मैंने इतना पूरा रुपया अपना बैंक में रख के रखा है। बुकिश ये अपने जो पुल बैक कर रहे हैं इसका लॉजिक क्या है? पुल बैक का लॉजिक ये है कि इतना पूरा रुपया अपने बैंक में रख के रखे हैं, ठीक है, और वो पैसा कैसा है, बोरोड है कि मेरा अपना है, बोरोड है, तो उसमें तो ब्याज दे रहा हूं ना मैं, तो इसीलिए ये दोनों जो रेट है, ये कॉन्ट्रैक्ट का यहां पर हुआ, ये भी कॉन्ट्रैक्ट का यहां पर हुआ, फिर जो डिफरेंस का अमाउंट है उसको फिर अपने पुल बैक कर रहे हैं। क्लियर है? यही अगर अपने शॉर्ट होते तो value of short forward contract is minus of value of long forward contract, और इसका मतलब क्या होता है, K zero minus K R E to the power minus delta T minus R. Short मतलब एफ माइनस, लॉन्ग मतलब एफ प्लस, तो जो शॉर्ट खोएगा वही लॉन्ग पाएगा और जो लॉन्ग खोएगा वही शॉर्ट पाएगा, ठीक है, because V L plus V S is zero, assuming no transaction cost, no taxes, no fees, no fines, no brokerage, ठीक है। कॉपी करिए इसको। वन है, यस यस, हाँ, अगर आज स्क्वायर ऑफ करेंगे तो इतना रुपया प्रॉफिट मिलेगा फॉरवर्ड में। फ्यूचर्स का सिस्टम अलग होता है। फ्यूचर्स का सिस्टम क्या होता है ना, आपका ऑलरेडी मार्जिन डिपॉजिटेड है, वो पैसा बोरोड है, उस पर आपका ब्याज लग रहा है, और आपका जो भी नफा नुकसान होगा वो इंस्टेंट आपके अकाउंट में आ जाएगा डीमैट में। हाँ हाँ, ऐसा भी हो सकता था कि एस वन मान लो 600 हो गया। हाँ हाँ हाँ, ठीक है।
Yes, yes, we are selling the forward, we are, we are squaring it off. Value of a forward contract is zero to start with. क्यों? प्राइस, प्राइस एंड वैल्यू के बीच में डिफरेंस क्या है? प्राइस मतलब आप कितना पे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, और वैल्यू का मतलब होता है आज अगर स्क्वायर ऑफ करेंगे तो कितना मिलेगा। तो आज अगर टाइम जीरो पे मैंने लॉन्ग किया है एंड इंस्टेंटली अगर मैं शॉर्ट कर देता हूं तो वैल्यू क्या निकलेगा? जीरो। अज्यूमिंग कि there is no change in the underlying, underlying में चेंज नहीं हुआ तो एक दो सेकंड में फॉरवर्ड में कितना ही चेंज होगा? नहीं चेंज होगा। हाँ,
मेन चेंज जो आता है वो स्पॉट की वजह से।
ऑब्वियसली एक तो स्पॉट में चेंज आ रहा है और एक आपका धीरे धीरे करके टाइम कम हो रहा है तो इंटरेस्ट कॉस्ट नहीं लगेगा, कम होगा। कॉपी हो गया क्या ये वाला? हाँ, ये वाला जो है ये एक टाइप का क्या है? ये एक टाइप का नोशनल गेन है। ये अगर फॉरवर्ड का बात करेंगे तो ये एक टाइप का नोशनल गेन है जो कब होगा? टाइम फाइव पे। ये एक टाइप का नोशनल गेन है ना, तो बैंक तो बोलेगा मेरे को कि सर ये वाला गेन आपको तो आज मटेरियलाइज नहीं होगा, तो आज इसका पूरा पैसा मैं क्यों दूं आपको? ये जो नोशनल गेन है ये आपको कब होगा? टाइम फाइव पे होगा, तो आप चार साल का ब्याज का खर्चा माइनस करके ना मैं आपसे दूंगा, समझा? एक मिनट रुको, इसका पासवर्ड क्या है? वन टू थ्री होना तो यही चाहिए, वन टू थ्री या फिर वन टू थ्री फोर। ठीक है, एक काम करते हैं, ये खुल क्यों नहीं रहा है? हम्म खुल गया, ठीक है। ठीक है, अब देखो जैसे मनी कंट्रोल वाला में हम जाते हैं, ठीक है, तो अब जैसे आज का मैं देखता हूँ, ठीक है, अपने सर्च करते हैं एस बी आई एन का, तो इसका देखो अब दाम कम हो गया ना, कल दाम कितना चल रहा था, अब देखो जैसे आज ये कितना है तुम्हारा, आठ सौ दो था, ठीक है ना, तो 802 से तुम्हारा ये आया 788 पे, तो कितना चौदह रुपया कम हो गया ना। तो अब हम लोग इसका उसमें जाते हैं, फ्यूचर में जाते हैं, ठीक है, तो इसका जो फ्यूचर का कहाँ है, ये रहा फ्यूचर आ गया एक्चुअली। हाँ, अब इसमें देखो जैसे तीन है ना, ठीक है, तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का आ रहा है seven ninety three, seven ninety three आ रहा है, और स्पॉट कितना चल रहा है सेवन एटी एट, तो पांच रुपया, फिर उसके बाद दोबारा पांच रुपया, फिर दोबारा पांच रुपया, समझ गया ना, पांच पांच रुपए का गैपिंग है, क्योंकि एक महीना का ब्याज है पांच रुपया, एक महीने का ब्याज है पांच रुपया, रुपया ज्यादा होगा तो ब्याज भी तो ज्यादा होगा ना। अभी पांच पांच रुपए का गैप है, कल पांच से थोड़ा ज्यादा था, क्यों ज्यादा था? क्योंकि अमाउंट कितना था, आठ सौ दो था, ठीक है। अब यही सोचो कि कल अगर मैं लॉन्ग होता इस वाले पे, इसका दिखा रहा है क्या कुछ, अ, एक मिनट, पेन है, कल अपने देखे थे ना लॉट साइज कितना दिखा रहा था? हाँ 750 का लॉट साइज है ना, ठीक है, मान लेते हैं 750 का है, ठीक है। तो सब ये सब बेकार है, ऐड देखो कितना आ रहा है, ठीक है ना। तो इसका ठीक है, तो 792 है। अब इसका क्लोज देखते हैं एक बार, कल ये क्लोज कितना पे हुआ था, आज का रेट है ना 792.45, प्रीवियस क्लोज है 809 का, ठीक है। तो 809 माइनस 792, एक क्वेश्चन पूछा है कि फॉरवर्ड का कैलकुलेशन कैसे होता है बताइए, तो इसी से हम लोग कर लेंगे अभी, ठीक है। कुछ नहीं है, बहुत सिंपल चीज है। कल का था मान लो 809, आज है 792, तो कितना आ रहा है डिफरेंस? 8 और 9, 17 रुपये आ रहा है। कल अगर मान लो तुम फ्यूचर सेल किया होता तो मतलब तुम क्या बोलने का मतलब है तुम्हारा फ्यूचर सेल का मतलब क्या है कि हम आपको एक महीना बाद ये शेयर 809 में बेचेंगे, ठीक है। लेकिन उसी चीज का आज दाम कितना हो गया है 792। तो मैं क्या करूंगा पता है, मैं क्या करने वाला हूं, जो शॉर्ट होता है उसका माइंडसेट क्या होता है कि अब आज के दिन पे मैं शेयर लेके आपको दे सकता हूं, मैं तो चाहूंगा ना कि शेयर का दाम गिर जाए क्योंकि मैंने ऊपर लेवल पे सेल का कॉन्ट्रैक्ट लगाया है। यही चीज अगर दाम बढ़ जाता तो मेरे को मार्केट से ज्यादा में लेके आपको देना पड़ता। अभी ये जो 17 रुपया मेरा प्रॉफिट होगा शॉर्ट का, और लॉट साइज कितने का है, 750 का। कल हमने क्या देखा था, 800 इंटू 750 कितना होता है बताओ ना, ये 6 लाख आता है क्या? नहीं, 6 लाख से ज्यादा आएगा ना, नहीं 6 लाख ही आ रहा है क्या? हाँ, कल मैंने क्या बताया था कि 6 लाख आपको पूरा नहीं देना है, आपको 20% मार्जिन देना है। ये ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए 20% मार्जिन देना है, तो कितना होता है 1,20,000। आपका कैपिटल इन्वेस्टेड कितना है 1,20,000। सिर्फ एक दिन का बात है, मान लो कल वर्किंग डे होता, ठीक है, तो कल वर्किंग डे होता तो एक दिन में आपने कितना पैसा कमाया करो, 750 इंटू 17, One two seven five zero, almost more than ten percent return in just one day. And अगर यही नुकसान होता तो कितना होता? Ten percent of your capital will be wiped off in one day. So यही मैं लेवरेजिंग का बात कर रहा था। यही अगर मैं शेयर्स में जाता, नॉर्मल शेयर्स में जाता, ठीक है, तो गैपिंग तो सत्रह रुपए का ही रहता, जो नहीं समझ पा रहा और मैं नहीं समझा सकता। तुम फॉरवर्ड खरीदो, चाहे तुम फ्यूचर खरीदो, चाहे तुम आ, शेयर्स खरीदो, गैपिंग तो सत्रह का ही रहता एक दिन में। एक महीना में जो डिफरेंस होता और पांच रुपए का एडजस्टमेंट और होता ब्याज का, ठीक है, गैपिंग तो सत्रह का ही होता। तुम्हारा अगर एक लाख बीस हजार का कैपिटल है तो इसमें तुम कितना शेयर खरीद पाता? डेढ़ सौ। तो डेढ़ सौ में सत्रह, डेढ़ सौ को सत्रह से इंटू करो तो कितना होता है? Two five five zero. This is how much? Two percent, रफली टू परसेंट ना। तो यही अगर तुम फ्यूचर में कर रहे काम तो दस परसेंट का रिटर्न में फ्लक्चुएशन है, और शेयर्स में कर रहा है काम तो दो परसेंट का। क्योंकि तुम अल्टीमेटली कर क्या रहे भाई, तुम क्या कर रहे हैं, तुम बीस परसेंट पैसा दे रहा है जितना तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है। तो इसका मतलब क्या हुआ, तुम फाइव एक्स माल उठा रहे ना, तुम फाइव एक्स माल बेच रहे हैं। तो जहां तुम शेयर्स में काम करता तुमको दो परसेंट का होता प्रॉब्लम। अच्छा, शॉर्ट सेलिंग शेयर्स में अलाउड नहीं है, शॉर्ट सेलिंग तुमको सेम डे स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा तीन बजे के पहले, नहीं तो पेनल्टी सरचार्ज सब लगेगा। लेकिन अगर तुमको शॉर्ट सेलिंग करना है तो तुमको फ्यूचर्स में आना पड़ेगा। समझो तुम क्या किया, तुम फाइव एक्स लेवरेज लिया। एक बार के लिए मान लेते हैं शॉर्ट सेलिंग is allowed, तो तुम फर्क समझ पा रहे हैं? जहां दस परसेंट फ्यूचर्स में ऊपर नीचे हो रहा है वहां तुम्हारा शेयर्स में दो परसेंट ही होता है, क्योंकि तुम्हारे पास जितना पैसा है तुम उतना ही सामान खरीद पा रहे हैं। एक्चुअल में फ्यूचर्स में कौन ट्रेड करता है? जो बाय कर रहा है, जिसके पास में पैसा नहीं है, जिसके पास में पैसा नहीं है। अरे बहुत पैसा होगा मेरी तरह तो शेयर खरीदेगा ना। मेरे पास पचास लाख था, मैं पचास लाख का शेयर खरीदा, मैं पचास लाख रुपए से थोड़ी ढाई करोड़ का माल बेच दूंगा, खरीदूंगा। नहीं तो पचास लाख से ढाई करोड़ का करूंगा, ढाई करोड़ में दस परसेंट का भी ऊपर नीचे होगा तो कितना होता है, मेरा एक दिन में आधा कैपिटल वाइप ऑफ हो जाएगा।
यही समझा रहा हूं तुम लोग को, ठीक है, ये समझ आया ना, ठीक है। And at maturity F is equal to S, ये समझना पड़ेगा कि अब जैसे तुम लोग समझा, एक महीने का जो ब्याज जो यहां पर आ रहा है, एक महीने का जो यहां पर जो ब्याज जो आ रहा है अपना, जैसे ये 792 है ना, और अपना स्पॉट चल रहा है तुम्हारा 788 चल रहा है, ठीक है। एनएससी में अगर अपने स्पॉट में जाएंगे, ठीक है, एनएससी में कहाँ ये है क्या, हाँ, स्पॉट अपना चल रहा है 787, तो 5 रुपया ब्याज का, तो एक महीने का ब्याज कितना आ रहा है, 5 रुपया, तो आधा महीने का ब्याज कितना आएगा, 2.5 रुपया। अब 2.5 रुपया के हिसाब से समझो, अब 2.5 रुपए के हिसाब से समझो, ठीक है। अब बोलने का मतलब ये है, अब जैसे देखो मैं क्या बोल रहा हूं, 2.5 रुपए के हिसाब से समझते हैं। अब जैसे मान लो 800 रुपया है, तो मेरे को ये समझ में आ गया 1 मंथ का जो ब्याज है वो 5 रुपीज है, ठीक है। तो अज्यूमिंग तुम्हारा 30 डेज होता है, तो 5 को 30 से डिवाइड करो और बताओ कितना आता है। माने बेसिकली मोटा मोटी 16 पैसा आ रहा है क्या, five by thirty one by six, सोलह पैसा आ रहा है, ठीक है। तो 16 पैसा एक दिन का ब्याज है। अब एसबीआई का शेयर प्राइस हिलता ही नहीं है, आज 800 है और एक महीना बाद भी ऊपर नीचे होके वो 800 पे ही बंद होता है 31 अक्टूबर को, 31 अक्टूबर को, ठीक है, 800 पे ही रुकता है। तो आज जैसे मान लो, आ, ऐसे मत करो, ये आज का जो रेट है उसको ले लो, तो आज का रेट है तुम्हारा कितना, 787 है, और आज का जो वो गैप जो है वो 5 रुपए का है, मतलब 793 का है, ठीक है। मैं वही समझा रहा था, ये ऐसे मोटा मोटी करके ये यहीं रुकता है अगर, ठीक है, ये यहीं रुकता है, ये यहां पर आता है 787 पे ही रुकता है ये। बट ये क्या होगा, ये तो धीरे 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 करके यहां पर आएगा ना। अगर मान लो 15 दिन के बाद में ये 787 पे ही रुकता है, बट ये कितना पे रुकेगा बोलो, ढाई रुपया, ढाई रुपया, ढाई रुपया जोड़ो इसमें कितना होता है, 789.5 पे आके रुकेगा। अगर एक दिन बचा है तो यहां पर कितना पे रुकेगा, 787 प्लस 0.16, ये एक दिन का ब्याज। इसलिए बोलते हैं at maturity F is equal to S. तो फ्यूचर्स और फॉरवर्ड है एक ही चीज, बट दोनों का मैकेनिज्म बहुत अलग है, थॉट प्रोसेस बहुत अलग है। के आर माइनस के जीरो कर रहे हैं तो फॉरवर्ड में उसको टान क्यों रहे वो भी समझो। बैंक बोलेगा सर ये तो नोशनल है, ये चीज आपको आज थोड़ी मटेरियलाइज हो रहा है जब पूरा प्रॉफिट लेके जाना चाहते हैं। वेट करिए आप पांच साल तक। कोई स्क्वायर ऑफ करने क्यों बोलेगा? जिसको या तो डर लग रहा है या फिर पैसे का दरकार है, या फिर जिसको लग रहा है सामने वाला मेरा पैसा मार देगा, बोलेगा नहीं नहीं हमको तुमसे नहीं करना, तुम आज ही स्क्वायर ऑफ करो, तो वो तो नोशनल लॉस है ना। इसीलिए बोलते हैं forward is no mark to market. वहां पर स्क्वायरिंग ऑफ इमीडिएटली, यहां पर मार्क टू मार्केट हो रहा है। इसमें एक्सचेंज ट्रेड में कोई भी चीज मार्क टू मार्केट है क्योंकि अंडरलाइंग चेंज हो रहा है, उसके हिसाब से फ्यूचर्स का भी दाम चेंज हो रहा है। बट फॉरवर्ड में दाम चेंज नहीं हो रहा है। मार्क टू मार्केट मतलब जैसे ये जो हो रहा है ना, जैसे अंडरलाइंग ऊपर नीचे कर रहा है, तो आज तो फ्यूचर का दाम चेंज हो गया ना, बट फॉरवर्ड में वैसा नहीं होता है। चीज समझना पड़ेगा। यहां पर क्या हो रहा है, पांच रुपए का गैप है तो 787 पे स्पॉट चल रहा है, तो ये होगा 793, यही 800 हो जाएगा तो ये हो जाएगा 805। ठीक है, यहां डेली मार्क टू मार्केट हो रहा है, तुम खरीदो बेचो 100 बार। फॉरवर्ड में क्या सिस्टम है, फॉरवर्ड में मान लो तुम 800 पे लॉक किया, स्पॉट है, तो 805 का तुम्हारा रेट अगर लॉक हो गया, यही मान लो एक महीना बाद, ठीक है, अब जैसे ये एक महीना बाद है तो ये फिर समझ लो 15 दिन बाद, ठीक है, तो 15 दिन बाद रेट तुम्हारा यहां पर आता है 850, तो ढाई रुपया ऐड होगा, तो कितना आएगा 852.5। फॉरवर्ड में क्या सिस्टम है, तुम उसको बोलेगा हमको काटना है सौदा, तुम उसको बोलेगा हमको सौदा काटना है, तो वो बोलेगा ठीक है काटिए, 852.5 माइनस 805, तुम बोलेगा लाओ मेरा पैसा, बोला क्या चाहिए पैसा भैया? ये आपको डिफरेंस कब रियलाइज होता, ये आपको नहीं नहीं 15 दिन तो हो चुका, 15 दिन तो हो चुका, और कितना दिन बाद, 15 दिन बाद ना, तो वो बोलता है ये आपको कब मटेरियलाइज होगा, 15 दिन बाद, तो टानिए 15 दिन आज का ब्याज का रेट के हिसाब से, टानिए इसको 15 दिन आज का ब्याज के हिसाब से। तो बोला ये जो आ रहा है ना, इस पे आपको माइनस करना पड़ेगा, जो इसका है जितना भी ये आ रहा है, कितना आ रहा है ये 47.5 का आपको इसको पुल बैक करना पड़ेगा। अगर मान लो कुछ भी मान लेते हैं 10% का है, तो 1.1 to the power minus fifteen by three sixty five. Forward का मैकेनिज्म अलग है और फ्यूचर्स का मैकेनिज्म अलग है, ठीक है ना। अब इसमें यह भी सिस्टम होता है, अब जैसे मान लो आप जो, जैसे मोतीलाल में क्या सिस्टम है, मोतीलाल जब ब्याज लगाएगा तो लगाएगा 18% पे, लेकिन तुम्हारा पैसा भाई जब तुमको ब्याज देगा तो देगा 6% पे।
तुम्हारा यहाँ वो ब्याज का कैलकुलेशन कर रहा है, ठीक है, लेकिन तुम्हारा भी तो मार्जिन उसके पास में है, तो उसमें भी तुमको ब्याज मिलता है, थोड़ा थोड़ा मिलता है। तो ये डिफर करता है धीरे धीरे कैसे रियल लाइफ में हम लोग जा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज है, इसलिए बहुत लोग क्या करता है, एक्सचेंज में ही करता है। बट एक्सचेंज में प्रॉब्लम क्या, कस्टमाइज नहीं होगा। तुमको साढ़े सात सौ कर, तुमको अगर मान लो आ, जैसे बहुत तुमको करना है तीन सौ पे, तो तीन सौ पे तो एक्सचेंज पे तो होगा नहीं, ठीक है ना। यहां पर तुम कस्टमाइज करा सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस है। तो ये था तुम्हारा इसका सिस्टम, ठीक है, फॉरवर्ड का और फ्यूचर का, ठीक है। अब आइए एक और चीज हम लोग जो करेंगे, अब जैसे मान लेते हैं तुम्हारा एफ जीरो का दाम दे दिया है थ्री थाउजेंड, ठीक है, तुम्हारा डेल्टा दे दिया है दस परसेंट एंड एन दे दिया है फोर इयर्स, ठीक है। तुम एस जीरो निकालो सबसे पहले तो, तो एस जीरो कैसे निकालेगा, तुम करेगा three thousand is equal to S zero e to the power zero point one into four, कितना आता है बताओ। इसके बाद में मान लेते हैं एस वन तुम्हारा आ जाता है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड, तो उसके हिसाब से के वन निकालो कितना आ रहा है, कितना आ रहा है ये two two zero one zero. अच्छा तो फिर एक मिनट, तेईस सौ मान लो, हाँ टू जीरो वन जीरो पॉइंट आ रहा है। तो अब के वन निकालो, twenty three hundred e to the power zero point one into three हो जाएगा ना, कितना आ रहा है थ्री वन जीरो फोर पॉइंट, ठीक है। अब बेसिकली क्या हो रहा है, यहां पर के हिसाब से देखा जाए तो तीन हजार है, मान लेते तुम शॉर्ट फॉरवर्ड है, तुम एफ माइनस किया है, और यहां पर आ रहा थ्री वन जीरो फोर, मतलब तुमको नुकसान हुआ है, तो तुम करेगा three thousand minus three one zero four, जो डिफरेंस आ रहा है e to the power minus zero point one into three, ये होगा तुम्हारा value of short forward contract.
हम्म हम्म माइनस सेवेंटी सेवन पॉइंट जो भी आ रहा है, this is the correct answer. ठीक है, अब एक क्वेश्चन दे रहे वो करो। Dividend of 2% of market price is paid at every 6 months. CMP मतलब current market price is 1000, N is 5 years, I is 8% per annum. Calculate forward price. अब इसमें तुम फंसेगा कहां पर पता है? Dividend of 2% of market price, क्योंकि तुमको हर छह छह महीने का तो मार्केट प्राइस पता नहीं है। तो अब इस केस में हमको वो लगाना पड़ेगा कि जो भी मेरे को डिविडेंड मिल रहा है उसको मैं री इन्वेस्ट कर रहा हूं इन परचेजिंग मोर शेयर्स। तो उससे क्या होगा पता है, आज जैसे टाइम जीरो पे तुम्हारे पास एक शेयर है तो 0.5 में कितना शेयर हो जाएगा, 1.02, क्योंकि तुम 2% शेयर खरीदा, तुम 2% शेयर खरीदा। मान लो 100 शेयर था तो तुम 2 शेयर और खरीदा, फिर 1 पे क्या हो जाएगा 1.02 का स्क्वायर, टाइम बोला है 5 इयर्स, तो 5 पे क्या हो जाएगा 1.02 टू द पावर 10। लेकिन यही तुम फॉरवर्ड में एंटर किया तो तुमको यहां कितना शेयर्स मिलेगा, एक, तो तुम आज कितना शेयर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट करेगा 1.02, 1.02 टू द पावर माइनस 10। और आज एक शेयर का दाम कितना चल रहा है, 1000 into 1.02 to the power minus 10, और इंटरेस्ट रेट अपने को दे दिया है 1.08 टू द पावर 5।
हाँ इसमें ही तो है। हाँ, एक मिनट। शॉर्ट कोई क्यों कर रहा है? क्योंकि दाम कम हो जाएगा ना, और लॉन्ग कोई क्यों करेगा? दाम बढ़ेगा, ठीक है ना। कितना आ रहा है बताइए? 1205.36, ठीक है। अब हम लोग एक बार फ्यूचर्स का ना ग्राफ देखते हैं, ठीक है, कैसा बनता है इसका ग्राफ। उसके लिए हम्म ये बेसिकली ऑप्स्ट्रा ऑप्शन एनालिटिक्स है, तो ऑप्शन तो अभी तो हम लोग पढ़े नहीं है। मैं आपको फ्यूचर्स का दिखाता हूं, ठीक है। फ्यूचर्स बाय है, आ, यहां पर मैं लेता हूं, डेटा नहीं है क्या? एक मिनट, डेटा क्यों नहीं आ रहा है इसमें? मुझे लगता है इसमें वो करना पड़ेगा क्या, लॉगिन। हम्म, आ गया। बिल्डर में गया, बैंक निफ्टी का लेते हैं, ठीक है। ये देखो बैंक निफ्टी का देखो यहाँ पर देखो, ये जो है लॉट साइज अपने को दिया हुआ है पंद्रह, ठीक है, स्पॉट दिया हुआ है फिफ्टी थ्री थाउजेंड। इंडेक्स को ना हम लोग बाय नहीं कर सकते हैं, पहले बाय नहीं कर सकते थे, लेकिन अभी क्या है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के थ्रू हम लोग इंडेक्स को भी बाय कर सकते हैं। जैसे इसका जो इंडेक्स का नाम है उसका नाम है बैंक बीज, ठीक है। अभी क्या है फिफ्टी थ्री थाउजेंड है ना, तो एक यूनिट बैंक बीज का दाम चलेगा पांच सौ तीस रुपया। मतलब अगर तुम सौ यूनिट खरीदेगा तो तुम एक बैंक निफ्टी खरीद सकता है। जो रिटेल इन्वेस्टर है उसके पास में मान लो फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज नहीं है लगाने को, तो वो कैसे करेगा? वो मान लो उसको पचास खरीदना है तो वो पांच सौ तीस देके पूरा इंडेक्स को खरीद सकता है। मैंने पांच सौ तीस is the minimum investment, ठीक है ना, and it is a collection of top twelve banks in India, ठीक है। इसका फ्यूचर्स का दाम देखो फिफ्टी थ्री फोर फिफ्टी फोर चल रहा है, तो बैंक निफ्टी का लिया। अब पे ऑफ डेट जो है यहाँ पर एक्सपायरी मैंने थर्टी एट अक्टूबर का लिया है, ठीक है। बाय है एक लॉट, ठीक है। अगर इसका पोजीशन को मैं ऐड करता हूं, ठीक है, तो देखो कैसा बनता है ये। ये देखो, ये इसका पे ऑफ है, क्योंकि ये एक ऑब्लिगेशन है, ये एक ऑब्लिगेशन है, ठीक है। अब देखो यहां पर, यहां पर आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आ, इसमें आपको मार्जिन देखो कितना देना पड़ रहा है, एक लाख, एक लाख का मार्जिन है। एंड इसका करो fifty three thousand into fifteen, contract value कितना है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड का एक यूनिट है, आठ लाख के आसपास, जो मैंने आपको कल बताया आठ से बारह लाख का होता है, ठीक है। आठ लाख के बदले आपको वो कितना देना पड़ रहा है, क्योंकि बैंक निफ्टी है ना, तो बैंक निफ्टी क्या है, it is a collection of top twelve banks. तो आपको यह भी देखना पड़ेगा कि आप किस चीज का फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर रहे हो। ये मार्जिन जो है ये दो लाख तीन लाख तक भी जा सकता है, डिपेंडिंग कि शेयर कितना वॉलेटाइल है। वैसे बैंक निफ्टी बहुत ज्यादा वॉलेटाइल है, एंड ये जो मार्जिन है ये इसमें उतना अच्छा से नहीं दिखाता है आपको, और कोई ऐप देखना पड़ेगा, जैसे मोतीलाल ओसवाल का ऐप हो गया या फिर जीरोधा का ऐप हो गया। जब आप रियल में करोगे तो वहां आपको एग्जैक्ट मार्जिन दिखाता है। बट एक बार के लिए मान लेते हैं कि ये डेढ़ लाख है, साढ़े सात लाख है ना, उसका बीस परसेंट मान लो, ठीक है, बीस परसेंट अपने एवरेज में मान के चल रहे हैं, तो डेढ़ लाख है। अब इसका पे ऑफ को समझना पड़ेगा, ये जो पे ऑफ है, ये पे ऑफ क्या चीज का पे ऑफ है, यहां देखो पहले एक बार, ये क्या है फिफ्टी थ्री, एक मिनट, नहीं ये गलत दिखा रहा है बेटा, देखो ये जो है ना ये वाला, तो बेसिकली ये क्या है फिफ्टी थ्री ये 53,500 का है ना, 450 है, 53,450 है, तो अब वहां से आपको देखना है, ठीक है, वहां से आपको देखना है 53,450 का है। स्पॉट मत देखिए, स्पॉट ये रही है, green line is the spot, 53,001 rupees is the spot. अब ये यहां से अगर ऊपर जाएगा तो हर एक चीज समझो, अगर मान लो ये बढ़ता है, ठीक है, अब जैसे मान लो ये आपका यहां पहुंचता है, ठीक है, तो ये कितना दाम चल रहा है, 56,420, नीचे जाएगा तो सिमिलरली आपको लॉस बन रहा है, तो ये इसका ग्राफ बनेगा। इसका ग्राफ और शेयर का graph almost similar, but share में प्रॉब्लम क्या है कि शेयर में आपका देखो, जैसे यहां पर एक चीज दिखाता हूं, ठीक है, ये आपका किस चीज का ग्राफ है, एक मिनट रुको, एक मिनट, ये है 460, हाँ ठीक है, ये बेसिकली आपको दिखा रहा है स्पॉट से, ठीक है, ये आपको दिखा रहा है स्पॉट भी दिखा रहा है, और अगर आपको फ्यूचर्स पे चाहिए ये चीज तो ये ऐसा है। माने शेयर का जो ग्राफ है, एक चीज समझो, आप बाय कर रहे हो 500 पे, ठीक है, तो शेयर का भी ग्राफ ऐसा ही बनता है, बट वो ऐसा बनेगा शेयर का ग्राफ। अगर आप 500 का कोई शेयर बाय कर रहे हो तो शेयर का ग्राफ कैसा बनता है, शेयर, एक मिनट, हाँ, आप अगर 1000 रुपए का कोई शेयर बाय कर रहे हो तो उसका ग्राफ ऐसा बनेगा, जैसे मान लो ये है 1000, तो उसका ऐसा बनेगा, है कि नहीं? और ये वाला पॉइंट क्या होगा, माइनस वन थाउजेंड। ये वाला पॉइंट क्या होगा ना, सॉरी गलत बना दिया मैं, प्रॉफिट एंड लॉस का ग्राफ बनाना है ना, तो वो ऐसा बनेगा, प्रॉफिट एंड लॉस का ग्राफ ऐसा बनेगा। और एक चीज समझो, प्रॉफिट एंड लॉस जो है, नहीं ऐसा भी नहीं बनेगा ये, हाँ वही मैं बता रहा हूं। तो थोड़ा सा क्या है, अगर मैं यहां पर माप रहा हूं शेयर को तो ये मेरा है 1000, हाँ यहां से ऐसा बनेगा, ठीक है, अब सही बना है।
ये ग्राफ में भी अपने को बहुत चीज आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। ये अपना हो गया एक हजार और ये वाला जो पॉइंट है अपना माइनस वन थाउजेंड है, क्योंकि हजार रुपए का शेयर खरीदा है तो maximum loss is what, one thousand rupees, और ऊपर तरफ तो जितना भी जैसे जाएगा। तो ये ग्राफ बना लो, ये शेयर का ग्राफ है, this is a share graph, ठीक है। और फॉरवर्ड वाला मैं आपको दिखा दे रहा हूं, क्या चीज नहीं, वाई एक्सिस पे आप मेजर कर रहे हो प्रॉफिट एंड लॉस, है ना, ठीक है, बनाया इसको, ठीक है। यहां पर हम लोग मेजर कर रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस। इसका बनाया ना, अब उसका भी बना लो एक ठो, मैं दिखा देता हूं। बना लिया ना, अब इसका भी बना लो एक ठो। अब लेकिन जैसे देखो इसका जो है, इसका जो है, अब एक चीज समझो, स्पॉट अलग होगा और फ्यूचर्स अलग होगा। स्पॉट का इसलिए देखो लाइन बना दिया है, तो ये वाला ग्राफ is more better, क्योंकि स्पॉट और फ्यूचर्स में कितने का गैप है, साढ़े चार सौ का। और अगर फ्यूचर्स साढ़े चार सौ गिर रहा मतलब स्पॉट भी तो साढ़े चार सौ गिर रहा है। तो if futures reaches S का जो प्राइस है आज का before maturity, then we are going to make a loss. तो ये वाला बनाओ, इसका सारा क्रेडेंशियल्स यहां पर है। स्पॉट चल रहा है, ये लाइन बना लो, स्पॉट चल रहा है। ये minus one sigma two sigma क्या है, बेसिकली जो वोलैटिलिटी है उसके हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल सिग्मा तुम्हारा दस परसेंट का है तो दस परसेंट का चेंज होगा तो कितना, जैसे देखो ना ये माइनस वन सिग्मा पे अगर मैं क्लिक करता हूं यहां पर, तो एक मिनट, ठीक है, अब जैसे अगर मैं इस पे क्लिक करता हूं तो यहां पर तुम्हारा रहा फिफ्टी करो कितना होता है, आज देखो दिखा दिया 3.94%। तो ये बेसिकली सिग्मा है, ये सबका अलग अलग हो सकता है। फिर जैसे टू सिग्मा, ठीक है, तो वो चीज है।
सर डिफरेंस वो यही होना कि वो जो बीच वाला लाइन है उस पर ज़रूरी नहीं है कि जो हम लोग का ग्राफ है वो मीट कर रहा है एक्स एक्सिस।
मतलब
जो हम लोग का बीच वाला फाइव थ्री ज़ीरो ज़ीरो वन है, वो हम लोग का बेस है, राइट?
हम्म हम्म हम्म
फिर हम लोग का थाउजेंड यहाँ पे बेस है, तो वहाँ पे अगर हम देखें तो वो एक्स एक्सिस से मीट नहीं कर रहा है हम लोग का कर्व, राइट?
एक्स एक्सिस, इसका ग्राफ अगर अपने बनाना चाहे तो ऐसा बनेगा, आ, इसका एकदम पूरा बीच से पास करेगा। मैं बताता हूँ कैसे। देखो जो फ्यूचर्स का जो ग्राफ होगा ना, उसको अगर अपने देखें, फ्यूचर्स का ग्राफ भी सेम तरीके से ही बनेगा, क्योंकि अगर मान लो एक शेयर है जिसका, अब जैसे एसबीआई का ही ले लेते हैं, ठीक है, तो वो मान लो अभी चल रहा है, अ, एट ट्वेंटी, ठीक है, तो अब जैसे क्या होगा, एट ट्वेंटी से जैसे ही ऊपर नीचे करेगा वैसे वैसे चेंज होगा, तो इसका भी सेम टाइप से ही बनेगा, इसका भी यही बनेगा।
सर वो तो हम समझ गए, बट स्पॉट और शेयर में डिफरेंस वो वाला एक बार ग्राफ में
हाँ हम जा रहे हैं, तुम जो बोल रहे हो मैं बता रहा हूं। अब जैसे मान लो ये है, ठीक है, इसका स्पॉट मान लो यहां पर है कहीं पर, ठीक है, आठ सौ बारह है इसका स्पॉट, ठीक है, तो यहां पर तो नुकसान होगा ही मेरे को, इस पे अपने को तो नुकसान दिखाई रहा है।
हाँ,
तो बेसिकली ये वाला जो पॉइंट है ये कितना पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है this is what minus eight, ठीक है ना। आपकी बार का एग्जाम में हाई चांसेस है कि पे ऑफ देगा और बोलेगा इसको एक्सप्लेन कीजिए इसमें क्या क्या चीज है।
वो फ्यूचर।
हाँ फ्यूचर का शेयर का सेम ही होगा, ठीक है। अब इसमें एक चीज देख लो, ये अगर शॉर्ट होता तो ठीक उल्टा हो जाएगा, ये तो बाय था ना, इसको मैं रीसेट कर देता हूं, बैंक निफ्टी सेल, ठीक है, इसको मैं ऐड कर देता हूं अगर, ठीक है, तो देखो उल्टा हो जाएगा सीधा, ठीक है ना। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, कल से हम लोग ऑप्शंस चालू करेंगे। Thank you.